देशी शराब ठेके का संचालक धीरेंद्र सिंह घर से भागा हुआ है और उसके घर पे बाकी सदस्य भी यहाँ से फरार हैं। पुलिस टीम यहाँ आई थी और छानबीन करके गई है। पुलिस ने इस पूरे मकान के एक एक कोने के चप्पे चप्पे की तलाशी ली है। हमारे साथ यहाँ धीरेंद्र के भाई नरेंद्र भी हैं जो इसी प्रेमिसेस में रहते हैं, उनसे बात करेंगे। नरेंद्र, ये बताइए कि धीरेंद्र के पास ये शराब का ठेका कब से था?
करीब साहब मतलब करीब पंद्रह बीस साल से लगभग।
लगातार पंद्रह बीस साल से।
जी जी।
अच्छा, तो इन्हीं को मिल रहा था, कोई खास वजह?
दुकान बदल जाती थी, कहीं थुलवासा मिल गई, कहीं रसेता मिल गई, कहीं कहीं मिल गई, मतलब ठेका इनको मिलता था।
तो ये तो थलवासा का ठेका था, यहाँ पहाड़पुर गांव में कैसे आ गया?
मतलब ऐसा था उसमें ये मतलब किया गया कि हाईवे से 500 मीटर दूर होना चाहिए, तो उसी हिसाब से इन्होंने बनाया।
नहीं, हाईवे से 500 मीटर दूर, फिर वो थलवासा गांव गए थे, गांव में उनको महिलाओं ने खदेड़ दिया था ढाई साल पहले, उसके बाद ये यहाँ आ गए, तो यहाँ आने की इजाज़त थी क्या उनको?
नहीं, इजाज़त क्या वो मतलब वो तो वही बता सकते हैं, मगर ये कि मतलब जब वहाँ नहीं ये जम पाए और ये रोड से पहले रोड पे था इनका थुलवासा, मतलब उसके कस्बे के अंदर, मगर जब वहाँ से मतलब शासन का ये आदेश हुआ कि मतलब 500 मीटर दूर होना चाहिए रोड, तब इन्होंने यहाँ पर ये दुकान बनवाई।
अच्छा, आप तो साथ में रहते हैं, इसके पहले कोई ऐसी शिकायत या कोई शराब को लेकर मिलावट या कोई कहीं कोई शिकायत आई है क्या इनकी इससे पहले कभी?
ऐसा मतलब अभी तक तो कोई नहीं आई, मगर यह कि मतलब शराब ना हम पीते हैं ना हम व्यवसायी हैं, तो इसके बारे में मतलब हमको ज़्यादा जानकारी नहीं है।
ये नरेंद्र का पूरे इस मकान में कौन सा हिस्सा है, किस जगह नरेंद्र रहते हैं और धीरेंद्र रहते हैं?
ये मतलब ये पूरा वहाँ से मतलब ये इनका हिस्सा है, ये वो इतने छः भाई।
हम्म। अच्छा, ये यहाँ से यहाँ से शुरू हुआ है, वहाँ से शुरू हुआ है, हाँ,
वहाँ से वहाँ आगे से पार्टीशन है,
आगे से शुरू होके ये ये धीरेंद्र का है जितना हम देख रहे हैं, ये पूरा धीरेंद्र का है।
चार पाँच।
तो देखिए, ये धीरेंद्र का मकान है जहाँ पे आप देख रहे हैं, ये अभी बहुत बड़ा मकान है, लेकिन दीवारों का प्लास्टर ये बता रहा है कि कुछ साल पहले ही शायद ये बना हुआ है। और ये यहाँ पर ये सीरिंज और ये दवाएं रखी हैं, ये दवाएं भी रखे, ताले कुछ टूटे हुए पड़े हैं और टूटे हुए ताले आप देख रहे हैं। यहाँ तमाम कमरे हैं, एक कमरा ये भी है, एक कमरा ये भी है जहाँ पर, जहाँ का ताला, एक ताला ये भी टूटा हुआ ताला पड़ा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि धीरेंद्र का मकान पूरे अंदर से हम आपको मकान का पूरा नज़ारा दिखा रहे हैं कि किस तरह का मकान है और पूरी तलाशी ली गई है। ये संदूक, ये बक्सा देख रहे हैं आप, ये बक्सा खुला हुआ है आधा, यानी इसकी भी तलाशी ली है यहाँ पुलिस की फोर्स जो आई थी, पुलिस अधिकारी आए थे। ये छेनी हथौड़ी रखा हुआ है, इसी से कमरों के ताले तोड़े गए हैं। ये देखिए, ये ताले तोड़े गए हैं इधर अंदर। और ये धीरेंद्र का बेडरूम है और ये बेडरूम है, देखिए ये फोटो रखी हुई है यहाँ पर। ये फोटो गवाह है कि धीरेंद्र कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। देखिए सांसद सोनिया गांधी का बिल्ला भी है। ये धीरेंद्र के परिवार की फ़ोटो लग रही है शायद, मैं पहचानता नहीं हूँ धीरेंद्र को, लेकिन यही है शायद परिवार इनका। ये सामने भी एक फ़ोटो जो लगी हुई है, ये बता रही है कि ये धीरेंद्र का ही कमरा है और यहाँ पर जिस तरह से पूरे कमरे की तलाशी ली गई है, अलमारी की भी तलाशी ली गई है, सारा एक एक कोना पुलिस ने यहाँ पर खंगाला है। और इस फोटो के बारे में हम जरा धीरेंद्र के भाई नरेंद्र से ही पूछते हैं कि ये फोटो किसकी है। ये कहा जा रहा है कि धीरेंद्र के कांग्रेस के बड़े नेताओं से संबंध थे यहाँ Raebareli के। नरेंद्र जी, ये फोटो किसकी है?
ये फोटो, ये तो अजीत सिंह है, ब्लॉक अध्यक्ष मामा पहले हुआ करते थे हमारे परिवार।
हम्म हम्म धीरेंद्र इसमें से कौन है?
धीरेन्द्र ये, हाँ ये कैप्टन सतीश शर्मा, वो हाँ किशोरी लाल, और ये सोनिया गांधी का फोटो।
अच्छा अच्छा, हाँ, और बगल में कौन है? किशोरी लाल, हाँ। हम्म हम्म
ये ये शायद हमको लगता है ये दो लोगों को हम नहीं पहचान पा रहे।
अच्छा, तो कांग्रेस से जुड़े थे क्या धीरेंद्र?
क्यों सो हाँ का ये मतलब जब ये हमारा ये भतीजा है अजीत सिंह, ये हैं परिवार का है, तो ये मतलब जब ब्लॉक अध्यक्ष हुआ करता था मामा का, तो इनको न्याय पंचायत अध्यक्ष बनाया था।
धीरेंद्र को न्याय पंचायत अध्यक्ष बनाया था।
अब उसके बाद उसको जिला महामंत्री बना दिया गया, वो जिले में चला गया, तो ब्लॉक अध्यक्ष जो थी कांग्रेस की मतलब दूसरे के पास चली गई। जब दूसरे के पास चली जाती है तो वो अपने हिसाब से मतलब कमेटी गठित करता है। तो अब इस समय इनका शायद कोई पद हमारी
अच्छा, कितने साल पहले तक इनका पद रहा है धीरेंद्र का कांग्रेस में?
अभी तीन अभी करीब तीन साल पहले तक
तीन साल पहले तक। अच्छा, ये वहां पर कुछ दवाएं और सिरिंज रखे हुए हैं, वो किसके हैं?
वो मतलब इनका जो लड़का था उसके शायद वो क्या हो गया था, डेंगू हो गया था, तो उसी के लिए मतलब मंगाए थे।
अच्छा, तो ये तो डेंगू तो काफ़ी पुराना हो गया होगा, ये दवाएं तो अभी ताज़ी लग रही हैं, सारे सिरिंज भी अभी नए नए लग रहे हैं।
डेढ़ महीना पहले करीब हुआ था।
डेढ़ महीने से रखा है ऐसे ही।
अरे मतलब रख दिया होगा अपन।
अच्छा, ये कहीं केमिकल वेमिकल तो नहीं है उसमें शराब में मिलाने के लिए, कुछ ऐसा तो नहीं है?
नहीं नहीं, वो तो ऐसी कोई बात नहीं है, नहीं तो आप चेक करा लीजिए, ऐसी कोई बात नहीं। और और साहब एक बात और है मेरी, आप कहने का मतलब ये कि जैसे हमारा धीरेन्द्र का मतलब ये शराब व्यवसायी हैं, हम के भारतीय किसान यूनियन अमावा के ब्लॉक अध्यक्ष नरेंद्र सिंह टिकैत गुट, तो मतलब हम खेती करते हैं।
अच्छा, केमिकल नहीं है। बोलिए बोलिए बोलिए। हम्म
हमारा ये मकान आप पोजीशन देख रहे हैं, हैं?
अच्छा, ये हिस्सा आप ही का है? ये
हाँ ये ये वाला अभी अभी कंप्लीट नहीं हुआ।
परिवार के साथ रहते हैं यहाँ पे?
नहीं, हमारी बीवी खत्म हो गई, हमारे तीन बच्चे हैं केवल, उन्हीं के साथ हम रहते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
तो कहने का मतलब ये कि मान लीजिए मामला इनका बड़ा मामला है, ये पैसे वाले हैं या क्या है कुछ नहीं, मगर हम तो किसान हैं और हम हमारे बच्चे मतलब ऐसा एक को तो पुलिस उठा ले गई।
नहीं तो आपके बच्चे कहाँ हैं इस समय? पुलिस तीनों बच्चों को उठा ले गई।
नहीं नहीं, तीनों को नहीं, दो को, एक भतीजा है एक लड़का है।
अच्छा, धीरेंद्र यहाँ अपने बेटे और पत्नी के साथ रहते थे।
नहीं मतलब पत्नी के साथ रहते थे, लड़का शायद इनको इनका बाहर रहते हैं दोनों, एक दिल्ली में है एक कहाँ इंदौर में कहाँ है।
तो ये कब से गायब है? आप तो यहाँ हैं, कब से गायब हैं?
नहीं नहीं, कल गायब का मतलब ये है, कल जब वो नौ बज के साढ़े नौ बजे के लगभग जब पुलिस आई है तभी से मतलब हम तो वहीं दरवाजे बैठे थे। आए पुलिस वाले ने पूछा कि धीरेन्द्र, तो हमने कहा देखो भाई लड़कों लड़कों का हम कहा देखो बुला दो, तो हमने कहा कि हमको लगता है कि इधर टहलने गए, और तब तक उसने उस, पता नहीं क्या आवाज़ लगाई, उधर से बीस पच्चीस लोग आ गए। आ जाते हैं तो वो हमारा भतीजा था उसको पकड़ लिया। अब जैसे पुलिस को देख के तो ऐसे लड़के बच्चे डर जाते हैं। हमारा लड़का था यही कहीं लेटा था, पुलिस देखा तो उधर का पीछे से उसको पकड़ लिया। तो हमारे कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लियो धीरेंद्र सिंह है, उनको वो किया जाए या कोई, मगर हमारे भतीजे, हाँ भाई, कहने का मतलब ये है।
आपको परेशान ना किया जाए। अच्छा, धीरेन्द्र के साथ उनकी पत्नी, बेटे, एक ही बेटा है उनका?
नहीं, दो बेटे।
दोनों बेटों में से किसी को पुलिस ले गई है?
नहीं, उनको नहीं ले गई।
अच्छा, दोनों बेटे कहाँ हैं?
है नहीं, एक दिल्ली में एक इंदौर में।
अच्छा, बाहर पढ़ते हैं क्या वो?
हाँ हाँ।
अच्छा, यानी यहाँ धीरेन्द्र और उनकी पत्नी, पत्नी का नाम क्या है?
नाम तो हम भैया नहीं बता पाएंगे, शायद हमको लोग सुनीता ऐसे कुछ नाम है।
अच्छा अच्छा, तो पत्नी भी कल साथ में थी?
नहीं, पत्नी घर में थी मगर कहीं अपन रिश्तेदारी उश्तेदारी चली गई होगी। अब क्या मामला है भाई, अब रात में तो हम खुद ही थाने जा रहे थे बच्चों को छुड़ाने के लिए, मगर फिर वहाँ देखा पहाड़पुर में सारा अधिकारी सारा फोर्स वहीं फिर लौट आए, क्या करें, आज भी कहीं नहीं गए।
तो ये है धीरेन्द्र के भाई नरेंद्र। इनका कहना है कि धीरेन्द्र कल रात में घर ही पर थे और पुलिस के आने के बाद वो यहाँ से भागे हैं। उनको डर था कि कहीं उनकी गिरफ्तारी ना हो जाए। और अभी जिस तरह से आपने पूरा मकान देखा, ये भी तय है कि कांग्रेस से उनके संबंध हैं, कुछ पॉलिटिकल लोगों के साथ उनके फोटो भी मिले हैं। इस पूरे घटनाक्रम के पीछे भी पॉलिटिकल किसी साजिश की आशंका जताई जा रही है। ऐसा लोगों का कहना है यहाँ पर कि चुनाव का माहौल है, इसलिए कोई साजिश भी हो सकती है। हालांकि पुलिस सारे मुद्दों पे, सारे सवालों की पड़ताल कर रही है, सारी छानबीन कर रही है, लेकिन असली कहानी धीरेन्द्र की गिरफ्तारी के बाद सामने आएगी। कैमरा सहयोगी वीरेंद्र के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Raebareli, पहाड़पुर गांव।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।